Hello friends, welcome to Madhav dresses. आज की वीडियो में देखिएगा फ्रेंड्स, लड्डू गोपाल जी की ये वाली ड्रेस बनाएँगे और ये ड्रेस बनाई है हमने तीन नंबर, चार नंबर और पाँच नंबर लड्डू गोपाल के लिए। ये देखिए जो लड्डू गोपाल हैं ये चार नंबर के हैं, इनको मैं आपको पहना करके दिखा रही हूँ। आप इस ड्रेस को चार नंबर, पाँच नंबर, तीन नंबर को भी आराम से पहना लेंगे। यहाँ पर देखिए जो ये घेरा है, पाँच नंबर को थोड़ा सा शॉर्ट आएगा, बाकी इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे आजकल शॉर्ट घेरे की ड्रेसेस चल रही हैं कान्हा जी की, तो आप इसको पाँच नंबर को भी आराम से बना लेंगे। और यहाँ पर देखिए जो ड्रेस मैंने सिखाई है निडल से बताई है, जिनको सिलाई मशीन नहीं आती वो निडल से कैसे ड्रेस बना सकते हैं अपने कान्हा जी की। बाकी आप सेम मेजरमेंट ऐसे ही लेके इसको सिलाई मशीन से भी बना सकते हैं। मैंने वीडियो के बीच में बता दिया है कि सिलाई मशीन से भी आप इसको कैसे बनाएँगे। तो देखिए बहुत ही सुंदर है ये ड्रेस और यहाँ पर हमने इसकी देखिए मैचिंग कैप भी बनाई हुई है, बहुत ही सुंदर ये पगड़ी है। देखिए हमने कान्हा जी को ऐसे लगा देनी है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, कान्हा जी का देखिए लुक देखिएगा, बहुत ही सुंदर है ये ड्रेस। तो आप जरूर बना करके देखिएगा। अगर आपको मेरी बताई हुई ड्रेस पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए अब हम इस ड्रेस को बनाना शुरू करते हैं।
अब यहाँ पर सबसे पहले देखिए हमने ये नेट की पट्टी को कट किया है, जिसका मेजरमेंट है, देखिए यहाँ पर चौड़ाई है इस पट्टी की, यहाँ से नापेंगे देखिए इसको ऐसे, ये है सात इंच। और जो नेट का पूरा अर्ज होता है, पूरे अर्ज की हमने पट्टी कट की है लगभग बयालीस इंच लंबी। अब इस पट्टी को देखिए हमें क्या करना है, यहाँ से इधर से हम ऐसे करेंगे, इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद अब जो ये ओपन साइड है, ओपन साइड पर हमें इसमें लेस लगानी है। तो देखिए यहाँ पर हम इस लेस को देखिए हमने जैसे ये पीस डबल कर लिया है, डबल करने के बाद इस लेस को यहाँ पर ऐसे रखेंगे और निडल की हेल्प से हम इसको यहाँ से सिलेंगे। ये देखिए मैंने निडल ले ली है और निडल लेकर के हम इसमें यहाँ पर देखिए पहले निडल को ऐसे डाल देंगे और डालने के बाद फिर हमें इसमें टाँका लेना है पीछे की साइड से और फिर थोड़ी दूरी पर निकाल देना है निडल को। इस तरह से देखिए इसको हमें सिलते जाना है। दोनों पट्टियों को हम आपस में यहाँ पर मिला लेंगे इस तरह से और मिलाने के बाद इसके ऊपर इस लेस को ऐसे रखते जाएँगे और निडल की हेल्प से इसको हम सिलते जाएँगे। पूरी ड्रेस हम निडल से ही तैयार करेंगे। बहुत ही सुंदर सी ये ड्रेस रेडी होने वाली है, तो आप पूरी वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। यहाँ पर देखिए जैसे हमने ये धागे को निकाल दिया है, इसके पीछे से लेंगे यहाँ से, इसको हम बखिया का टाका बोलते हैं इसको। फिर ये जैसे ड्रेस हमने बखिए के टाके से बनाएँगे तो ये लेस हमारी अच्छे से अटैच होगी। इसको अगर आप खींचेंगे तो ये खींचेगी नहीं, बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से पूरी लेस को हमें ऐसे ही निकाल लेना है निडल को और लगा लेना है।
लेस लगाते हुए हम लास्ट तक आ गए हैं और यहाँ पर आकर के देखिए हमें निडल को ऐसे पीछे की साइड निकाल देना है और निकालने के बाद हमें देखिए देखिए इस तरह के यहाँ पर टाके आए हैं। आप इस ड्रेस को सिलाई मशीन से भी बना सकते हैं, जैसे मैंने बताया है, डबल पट्टी लेकर के नेट की उसके ऊपर आप इस लेस को रखकर सिलाई मशीन से सील सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अब हम इसमें ऐसे नोट लगाएँगे और नोट लगा करके धागे को हमें यहाँ पर कट कर देना है। अब धागा कट करने के बाद इसको देखिए पट्टी को हमें ऐसे सीधी साइड से पकड़ना है। यहाँ से देखिए जहाँ से हमने लेस को लगाना शुरू किया था और अब हम इसमें प्लेट्स बनाएँगे। तो प्लेट्स बनाने के लिए सबसे पहले देखिए यहाँ से लगभग डेढ़ इंच की दूरी पर एक ऐसे प्लेट को उठा करके यहाँ पर ऐसे रखेंगे और देखिए नीचे से भी हमें इक्वल रखना है, ध्यान रखना है हमें इस चीज़ का। और फिर यहाँ से दूसरी प्लेट को ऐसे उठाना है और उठा करके यहाँ पर इस तरह से रख देना है। थोड़ा सा हमें गैप देना है। अब देखिए इसको कैसे सिलेंगे, जो हमारी ये दूसरे वाली प्लेट है इसके देखिए यहाँ पर ये जो शुरू में यहाँ पर रखेंगे हम इसको, एंड में नहीं हम टाका लगाएँगे, हम यहाँ पर स्टार्टिंग में टाका लगाएँगे। नीचे नीडल को निकाल देंगे इस तरह से। अब जो ये फर्स्ट वाली प्लेट है इस प्लेट के यहाँ पर आगे वाले हिस्से में इस तरह से हमें टाका लगाना है और इसको फिर नीडल को पीछे की साइड निकाल देना है। ये देखिए दो प्लेट को हमने इस तरह से सील दिया है। अब हम यहाँ से फिर से देखिए ऐसे प्लेट को उठाएँगे और यहाँ पर ऐसे रख देंगे, थोड़ा सा गैप दे करके एक प्लेट को हमने उठाया इस तरह से, फिर दूसरी प्लेट को बनाएँगे यहाँ से ऐसे देखिए थोड़ा सा गैप दे करके यहाँ पर इस तरह से रखना है। अब देखिए जो ये हमारी पहले वाली प्लेट है इसके पहले आगे के हिस्से में इसको डालेंगे निडल को और यहाँ से इसको निकाल देंगे। फिर इसको नीचे की साइड लेकर जाएँगे निडल को। इस तरह से ही हमें सारी प्लेट्स को सिलना है। बहुत ही आसान है इसको सिलना, आप करके देखिएगा, आप ज़रूर इसको बना लेंगे। और अगर आप सिलाई मशीन से बना रही हैं तो जैसे मैं ये प्लेट्स ऐसे एक के ऊपर एक रखती जा रही हूँ तो आप इसको निडल की जगह सिलाई मशीन से सिल सकते हैं, इसके ऊपर यहाँ पर सिलाई लगा सकते हैं। इस तरह से हम सारी प्लेट्स को बना लेंगे। देखिए फिर ऐसे ही दो प्लेट को करेंगे और सारी प्लेट्स बना करके इस तरह से ये हमारी एक कमर बन करके यहाँ पर तैयार होगी, जो हम कान्हा जी को कमर में डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारी प्लेट्स को मैं ऐसे ही सिलूंगी निडल से और फिर उसके बाद आपको दिखाऊंगी कि हमें कैसे करना है।
अब देखिएगा, प्लेट्स बनाते हुए हम यहाँ पर लास्ट में आ गए। लास्ट में हम इसको यहाँ से लॉक करेंगे। देखिए, नीचे हमने नीडल को निकाल लिया है, उसके बाद ये कॉर्नर है, कॉर्नर पर जाएँगे, नीडल को ऐसे निकालेंगे और ऐसे निकालने के बाद एक बार यहाँ से इसको ऐसे लॉक करके ऐसे नोट लगा देंगे। अब इस तरह से देखिए ये कमर बन करके तैयार हो गई है। मैं आपको इसको बता देती हूँ कि इसका मेज़रमेंट कितना है। देखिए तीन और चार नंबर कान्हा जी के लिए हम ये ड्रेस बना रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए जो कमर तैयार हुई है पाँच इंच की तैयार हुई है। कमर थोड़ी बड़ी भी हो तो भी एडजस्ट हो जाती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए प्लेट्स हमने बना ली है, इसके बाद हमें डोरी लगानी है तो उल्टी साइड में हम डोरी लगाएँगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने डोरी को इस तरह से ले लिया है और डोरी को हम रखेंगे यहाँ पर, थोड़ा सा इधर छोड़ देंगे बांधने के लिए और यहाँ से इसको सिलना शुरू करेंगे। अब देखिए पहले हम नीडल ऐसे निकालेंगे नेट के अंदर से और इस डोरी के अंदर से भी निकाल देंगे। इस तरह से देखिए नीचे नेट में से हमें टाँका लेना है और डोरी के अंदर से टाँका लेना है और इस तरह से देखिए हमें इसको लगाते हुए जाना है। यहाँ से टाँका लेंगे नीचे से और डोरी के अंदर से टाँका लेंगे। इसको फिर यहीं से एक बार पक्का करेंगे। एक जगह पर हमें दो बार टाँका लगाना है। देखिए फिर से देखिए यहाँ पर जाएँगे, यहाँ से थोड़ी दूरी पर जाएँगे, नीचे से नेट लेंगे और डोरी के अंदर निडल को डाल देंगे इस तरह से। फिर एक बार फिर से ऐसे ही करेंगे यहीं पर, तो इस तरह से ये पक्का हो जाएगा। ये देखिए डोरी नहीं हिल रही है यहाँ से, अच्छे से ये सेट हो गई है। तो इस तरह से पूरी डोरी को मैं लास्ट तक यहाँ तक देखिए लगाऊँगी दूसरी साइड तक। तो चलिए इसको लगा लेते हैं, फिर देखते हैं आगे कि कैसे करना है। इस तरह से देखिएगा फ्रेंड्स हमारी ड्रेस का ये घेरा आया है। जब हम कान्हा जी को पहनाएँगे तो ये प्लेट्स हाथ से अच्छे से ऐसे देखिए सेट कर देंगे। अब हम इसके लिए चोली बनाएँगे। तो चोली बनाने के लिए यहाँ पर देखिए हमने लेस ली है, लेस से हम इसकी चोली बनाएँगे। तो देखिए मैंने नौ इंच इसकी लंबाई ली है और अब इस चोली को देखिए हमें क्या करना है, इस पट्टी को यहाँ से देखिए ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ से फोल्ड करके बाद करने के बाद अब हम इसमें यहाँ पर देखिए निडल से इसको अच्छे से सिल देंगे। इसमें दो टाके हम लगा देंगे पक्के, जिससे कि ये पट्टी दोनों आपस में सिल जाएँगी। और अब लगाएँगे इसको हम ड्रेस के ऊपर। तो यहाँ से देखिए जैसे कि हमने इसको पक्का कर दिया है, पक्का करने के बाद अब हम ये ड्रेस लेंगे और इसके सेंटर पर हम मार्क लगाएँगे।
यहाँ पर देखिए इस तरह से पहले हमने सेंटर कर लिया है। सेंटर पर हमने यहाँ पर मार्क लगा दिया और मार्क लगाने के बाद अब हम नीचे की साइड ये चोली को ऐसे रख देंगे। देखिए निडल अभी इसी में ही है हमारा धागा, हमें इसको यहीं पर सिल देना है। ये देखिए सेंटर में हमने इसको रखा इस तरह से और रखने के बाद पीछे की साइड से हमें इसमें टाके लगा देने हैं। इस तरह से देखिए इसको हम पक्का कर देंगे तो ये चोली भी हमारी यहाँ पर अच्छे से अटैच हो जाएगी। ये देखिएगा धागा थोड़ा सा इसमें इस तरह से आ जाता है, तो थोड़ा सा छोटा धागा लें आप। ये देखिए दो तीन टाके हमें पक्के यहाँ पर कर देने हैं इस तरह से। अब ये चोली भी हमारी बन करके देखिए तैयार हो गई है। अब इसके बाद हम बनाएंगे पगड़ी। अब हमें इसमें नोट लगा देंगे और धागे को हमें यहाँ पर कट कर देना है। अब पगड़ी बनाने के लिए हमने लेस का पीस कट कर लिया है और यहाँ पर देखिए इसकी लंबाई ली है हमने आठ इंच और उसके बाद हमने एक नेट का पीस लिया है जिसकी लंबाई देखिए हमने यहाँ पर ली है, ये लगभग तेरह इंच के करीब है। और इसकी जो चौड़ाई है देखिए मैंने यहाँ पर डबल की हुई है, ये साढ़े तीन इंच है, एक साइड की पौने दो इंच है यानी कि साढ़े तीन इंच। तो सबसे पहले तो देखिए हमें क्या करना है, जैसे ये कलगी है इसको हमने डबल किया हुआ है, सॉरी जैसे कि ये पट्टी है, पट्टी को हमने डबल किया हुआ है। डबल करने के बाद इसमें इस तरह से प्लेट्स बना करके हम इसमें कलगी बना देंगे। कलगी बनाने के बाद अब देखिए हमें इस पर मार्क लगाना है जो हमने पट्टी ली है। अब देखिए ड्रेस हमारी जो है हम बना रहे हैं तीन नंबर चार नंबर के लिए, लेकिन आप इसको शॉर्ट में अगर पहनाएंगे तो ये पांच नंबर काना को भी इजीली आ जाएगी। तो सबसे पहले देखिए हमें क्या करना है, यहाँ से लगभग पौना या एक इंच यहाँ से ऐसे छोड़ देना है, इस पर मार्क लगाना है। और यहाँ से देखिए फिर इस मार्क से अगर आप तीन नंबर काना के लिए बनाएंगे तो साढ़े तीन पर मार्क लगाएंगे, चार नंबर काना के लिए साढ़े चार पर, पांच नंबर काना के लिए साढ़े पांच पर, और पांच नंबर काना के लिए बनाएंगे तो आप दस इंच लंबी पट्टी लेंगे यानी कि और एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं साढ़े चार पर ये मार्क लगा लेती हूँ क्योंकि मेरे पास तीन नंबर काना नहीं है, मैं चार नंबर को पहनाऊंगी। और ये मार्क मिला देंगे हम इस मार्क से जो हमने ये लगाया हुआ है और इससे मिला करके इतना जो पोर्शन ऊपर का है इसको फोल्ड कर देंगे और निडल की हेल्प से हम इसको यहाँ से स्टिच कर देंगे। और अगर आप इसको सिलाई मशीन से बना रहे हैं तो आप यहाँ पर देखिए ऐसे चारों तरफ सिलाई इस, इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो ये जो ड्रेस मैं आज आपको सिखा रही हूँ इसको आप निडल की हेल्प से भी बना सकते हैं और इसको आप सिलाई मशीन से भी बना सकते हैं। अगर आपको सिलाई मशीन आती है तो आप उससे बनाइए, और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको सिलाई मशीन चलाना नहीं आता तो वो निडल से इसको बना सकते हैं, ऐसे निडल की हेल्प से, जिस तरह से मैंने वीडियो के अंदर बता दिया है। अब यहाँ पर देखिए इसको बनाने के बाद हम इसमें कलगी लगाएंगे। तो ये जो हमने देखिए कलगी बनाई हुई है इसको हम यहाँ पर ऐसे रख देंगे इस तरह से। और ऐसे रखने के बाद पहले तो हमें पीछे इसमें देखिए ये जो पोर्शन है इसमें टांका लगाना है यहाँ पर।
इस तरह से इसको अच्छे से पक्का कर देंगे दो तीन बार। ये देखिएगा। पक्का करने के बाद अब इसको हमें देखिए यहाँ से ऐसे खोलना है, एक पोर्शन यहाँ से ऐसे पकड़ना है और नीचे ले जाना है और नीचे ले जा करके इसमें यहाँ पर ऐसे टांका लगा देना है इस तरह से। अब इस निडल को सेंटर में ले आएँगे हम यहाँ पर। यहाँ पर लाने के बाद यहाँ से ये पोर्शन पकड़ेंगे, इसको ऐसे नीचे यहाँ पर लेकर आएँगे और इधर से दो तीन टाके इसके ऊपर भी लगा देंगे। यहाँ से इस तरह से देखिए हमें डालना है इसको, इस तरह से नीचे की तरफ ले जाएँगे और फिर यहाँ नीचे की साइड भी हमें एक टाका इसके ऊपर लगा देना है। यहाँ से देखिए इसको सिल दिया। अब नीडल निकालेंगे पीछे की साइड और पीछे की साइड ले जा करके इसमें नोट लगा देंगे। यहाँ पर देखिए इसमें हम नोट लगाएँगे और नोट लगा करके धागे को कट कर देंगे। अब देखिएगा फ्रेंड्स, ये हमारी पगड़ी भी बन करके तैयार हो गई है, बहुत ही सुंदर बनी है देखिए। और ये है हमारी आज की ड्रेस। और वीडियो के शुरू में मैंने आपको कान्हा जी को पहना करके दिखा दिया है, बहुत ही सुंदर ये ड्रेस है। तो फ्रेंड्स आप भी इसको जरूर ट्राई करिएगा, एक बार जरूर बना करके देखिएगा। तो कैसी लगी आपको आज, आज की ये ड्रेस, ये भी मुझे जरूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।